नमस्कार दोस्तों, मैं जीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video में हम आपको batane wale हैं rajiv Gandhi pradyogiki vishwavidyalaya Bhopal के अंडर ग्रेजुएट और डिप्लोमा, साथ में दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट के जो स्टूडेंट हैं उनका जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके संबंध में एक नया अपडेट यूनिवर्सिटी के द्वारा रिलीज़ किया गया है। तो उसी की जानकारी इस video में हम आपको देने वाले हैं। तो उसके लिए आप इस video को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करें। तो आप देख सकते हैं कि घर बैठे परीक्षा देने के लिए मॉक टेस्ट भी दे सकेंगे rgpv के विद्यार्थी। यानी दोस्तों एग्ज़ाम कैसे होगा, online exam में किस प्रकार से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है और किस तरीके से पेपर्स आएंगे, उसके लिए एक ट्रायल के रूप में मॉक टेस्ट यूनिवर्सिटी के द्वारा आयोजित किया जाएगा, जिसमें छात्रों को ट्रेनिंग दी जाएगी कि छात्र अपना जो एग्ज़ाम है उसको कैसे ऑनलाइन दे सकते हैं। तो छात्र आप जो भी होंगे वो घर पे बैठे उस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि rajiv Gandhi pradyogiki vishwavidyalaya प्रथम से यानी फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर फाइनल सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं उसमें करीब चार लाख विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षा देंगे तथा जिसका एग्ज़ाम एक से तीस जून के बीच आयोजित होगा। परीक्षा के लिए प्रदेश भर के विद्यार्थियों का मॉक टेस्ट जो है लिया जाएगा, यानी ट्रायल के रूप में एक छोटा एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी के द्वारा कराया जाएगा, जिसमें ट्रायल दिया जाएगा कि छात्र ऑनलाइन परीक्षा में किस प्रकार से सम्मिलित हो सकते हैं, उनको ऑनलाइन परीक्षा में किसी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, एग्ज़ाम को कैसे देना है, एग्ज़ाम में किस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, किसी प्रकार की कोई गलती नहीं हो, जिसके बाद ही जो छात्र हैं उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी छात्र को ना हो, इसके लिए इस मॉक टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए जो रा-, राज्य स्तर पे जितने भी कॉलेजेस हैं उसके लिए यूनिवर्सिटी पूरे प्रदेश भर में मॉक टेस्ट का आयोजन करवाएगी, जिसमें जो छात्र हैं शत प्रतिशत सफल होने के बाद जो एग्ज़ाम होगा। यह जो मॉक टेस्ट होगा ऑनलाइन होगा, उसके बाद ही एग्ज़ाम लिया जाएगा। उससे पहले पंद्रह से तीस मई तक विद्यार्थियों की प्रायोगिक परीक्षाओं के साथ इंटरनल एग्ज़ाम होंगे। rgpv ने बीई, बीटेक, बी फार्मा और पॉलिटेक्निक के अलावा एमटेक, एम फार्मा प्रथम से अंतिम सेमेस्टर में प्रवेशरत विद्यार्थियों की ऑनलाइन परीक्षा आयोजित होना है। rgpv पंद्रह मई से प्रायोगिक परीक्षाएं भी ऑनलाइन लेगा। एक से दस जून तक अंतिम सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं ऑनलाइन लिए जाएंगे। उसके बाद ग्यारह से सात, ग्यारह से तीस जो दोस्तों जून है उसके बीच में शेष परीक्षाएं ऑनलाइन ही आयोजित की जाएंगी।
साथ में दोस्तों जो online exam होगा उसमें कुछ यूनिवर्सिटी के द्वारा अब इस बार कुछ उसमें जो निगरानी है उसको बढ़ाया जाएगा। ऑनलाइन अभी जो छात्रों का क्लासेस हैं वो चल रही है। पिछले सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें बहुत सारी शिकायतें मिली थी एग्ज़ाम के संबंधित, तो इस बार यूनिवर्सिटी के द्वारा जो एग्ज़ाम लेना है उसमें निगरानी की जाएगी। तो दोस्तों जो मॉक टेस्ट है उसके लिए छात्र घर से ही मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप या टैबलेट या किसी भी तरीके से अपना मॉक टेस्ट दे दे सकते हैं। मॉक टेस्ट देने के बाद उनके सामने मॉक टेस्ट का जो रिज़ल्ट है शो होगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका अब एग्ज़ाम होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें।